नमस्कार दोस्तों, Health Healing and Homeopathy के इस नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician and clinical nutritionist, Siliguri West Bengal India से आज आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं, जो है बिनाइन प्रोस्टेटिक Enlargement और बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरट्रोफी या प्रोस्टेट का बढ़ जाना, जिसको bph भी कहा जाता है। हाँ दोस्तों, बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक बीमारी है प्रोस्टेट का बढ़ जाना। अक्सर देखा जाता है 30 से लेकर 40% मेल्स, पुरुषों में आफ्टर 40, जो 40 के जितने भी बात के मेल्स है उनमें प्रोस्टेट का बढ़ जाना धीरे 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 स्टार्ट हो जाता है। और अक्सर अक्सर 50 के अधिक एज वाले या 60 के अधिक एज वाले हम लोगों के पास जो Symotoms लेके आते हैं, पहले मैं छोटा उनको बोल दूं, जो Symotoms लेके आते हैं वो है मुझको यूरिन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत टाइम लग रहा है, बहुत स्ट्रेन या प्रेशर देना पड़ रहा है, फिर भी ठीक से नहीं हो रहा है, यूरिन धीरे हो रहा है, स्ट्रीम जो है यूरिन का वो जो है स्लो है, फोर्स उसका नहीं है। पहले बहुत फोर्सफुल यूरिन आता था, सेटिस्फेक्शन रहता था, आजकल सेटिस्फेक्शन रहता नहीं है और रात में बार बार मुझको यूरिन के लिए जाना पड़ रहा है, यूरिन के लिए उठ उठना पड़ रहा है। और कभी कभी तो ऐसा भी हो जाता है पंद्रह दिन दस दिन में एक बार के यूरिन करने में जलन होता है, दर्द होता है। ये सब Symotoms सुनने के बाद हम लोग जब उसी पेशेंट को अल्ट्रासोनोग्राफी करने भेजते हैं तो उसका प्रोस्टेट आपका इनलार्ज रहता है। दोस्तों, प्रोस्टेट का नॉर्मल जो वेट होता है, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम या वेट बाय वेट हम लोग बोलते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी में लिखा रहता है, वो है 11 ग्राम। लेकिन अक्सर देखा जाता है इलेवन इलेवन ग्राम का, 11 ग्राम का प्रोस्टेट आजकल 25, 23 या सॉरी 25 इससे एज के जितने भी मेल्स हैं या उस उनके उनसे भी एडवांस अगर है कुछ, उनको भी जैसे 40 या 35 के जो मेल्स है उनमें भी 11 ग्राम का प्रोस्टेट हम लोगों को किसी को नहीं मिलता। एक्सीडेंटली अगर कुछ दूसरे कारणों में कारण से क, आ, ऐसे ले लीजिए कि किसी का पेट में दर्द है, सस्पेक्ट हो रहा है, रेनल स्टोन है, तो उसका कर लिया अल्ट्रासोनोग्राफी, या गॉलब्लैडर स्टोन का सस्पेक्ट के लिए, कोई भी पेट का प्रॉब्लम के लिए अल्ट्रासोनोग्राफी हम लोग कर लेते हैं डॉक्टर्स, तो देखते हैं कि प्रोस्टेट का साइज जो है 14 ग्राम 15 ग्राम होता है। लेकिन प्रोस्टेट का जो साइज है वो सीसी में भी लिखा जाता है 14 सीसी या ग्राम में भी लिखा जाता है, दोनों लगभग हम लोग क्लिनिकली दोनों का सिग्निफिकेंस सेम रख के चलते हैं। और ये जो प्रोस्टेट का साइज है ये बढ़ता ही जाता है। एक टाइम आता है, लगभग क्लिनिकली, ये एस्टेब्लिश नहीं है लेकिन क्लिनिकली हम लोग देखते हैं कि 25 ग्राम या 25 सीसी जब किसी का प्रोस्टेट का साइज हो जाता है उसके बाद उसका सिम्टम आना स्टार्ट हो जाता है। वो यूरिन को कंट्रोल नहीं कर सकता है, वो यूरिन बार बार होता है, उनका यूरिन का फोर्स कम हो जाता है, यूरिन अनसेटिस्फैक्टरी होता है, रिकरेंट यूरिनेशन होता है, यूरिन करने के बाद उनको शांति नहीं मिलता है, रात में बार बार यूरिन के लिए उठना पड़ता है और प्रोस्टेट का इन्फ्लामेशन रिपीटेडली होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोस्टाइटिस। वो होने पर क्या होता है, यूरिन में जलन होता है और यूरिन करने के वक्त दर्द होता है, ये सब प्रॉब्लम आ जाता है। ये टोटल जो प्रॉब्लम है इसको हम लोग बोलते हैं benign prostatic enlargement, benign prostatic hypertrophy, BPH। इसके साथ और एक इंपॉर्टेंट टेस्ट किया जाता है जो है प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन, पीएसए। अगर आपका PSA prostate specific antigen level से ज़्यादा हो तो आपको कैंसर होने का, प्रोस्टेटिक कैंसर होने का फ्यूचर में चांसेस होता है। ये एक प्रोस्टेट कैंसर मार्कर है। और भी बहुत सारे मार्कर्स हैं लेकिन वो एस्टेब्लिश्ड केसेस ऑफ कैंसर में पाया जाता है। पहले हम लोग समझ ले बिनाइन प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट या प्रोस्टेट का वेट बढ़ना या आप में कुछ Symotoms आना जो मैंने इस वीडियो में बताया है, इसका माने ये नहीं है कि आपको कैंसर होने ही वाला है। हम मेरे पास ऐसे केसेस हैं, मैं एक केसेस आपको दूँ, यूट्यूब में अपलोड भी करूंगा रिसेंटली, जिसमें मैंने प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन जिनका 10 से भी ज़्यादा था उनको मैंने 2 से नीचे लाया है और 2 से नीचे जो लेवल है प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन का उसको हम लोग एब्सोल्युटली नॉर्मल मान के चलते हैं। तो बहुत सारे केसेस हम लोगों ने ऐसे किए हैं जो 50 या 60 या उनके उससे ज़्यादा एज के पेशेंट है जिनको प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट का प्रॉब्लम है और उसके साथ उनका पीएसए प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन बढ़ा हुआ है और उसको हम लोग homeopathy medicine से ठीक किए हैं। Homeopathy medicine से प्रोस्टेट का साइज भी हम लोग कम कर सकते हैं, Symotoms जो आपका कष्ट हो रहा है, जो प्रॉब्लम हो रहा है उसको तो हम लोग कम कर ही सकते हैं और करते भी हैं, लेकिन प्रोस्टेट का साइज को भी धीरे धीरे हम लोग रिड्यूस करते हैं, कम कर देते हैं। और प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन अगर किसी का बढ़ा हुआ है थोड़ा सा, उसको भी हम लोग कंट्रोल करते हैं। कभी कभी एक्सीडेंटली 100 में एक या 200 में एक ऐसा पेशेंट आ जाता है जिसका प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन बहुत ज़्यादा हाई होता है, उसको हम लोग थोड़ा सा <clears throat> दो तीन महीना चार महीना ट्रीटमेंट करते हैं। अगर पीएसए कम होता है तो अच्छा है, वरना ऑपरेशन के लिए सजेस्ट करते हैं। ऐसे दो तीन सौ केसेस में एक केसेस होते हैं, जितने भी पेशेंट प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट लेके मेरे पास आते हैं, ऐसे दो तीन सौ केसेस में एक केस शायद होता है। तो ऐसा कोई डरने का बात नहीं कि प्रोस्टेट बढ़ गया तो उसके लिए मुझको एलोपैथी medicine लेना ही है, वरना Symotoms कम नहीं होगा, प्रोस्टेट बढ़ता ही जाएगा और एक टाइम कैंसर हो जाएगा। ये एक कॉमन कॉन्सेप्ट मार्केट में फैलाया गया है क्योंकि पेशेंट जनरेट करने के लिए, डिजीज़ मॉनिटरिंग करने के लिए। आजकल आप लोग देख ही चुके हैं लास्ट दो तीन साल में पूरा विश्व में जो प्रॉब्लम हुआ उसमें भी आप लोगों ने देख चुका है कि पेशेंट बनाया जाता है ये सिस्टम में, मॉडर्न medicine जिसको हम लोग बोलते हैं। और उसमें क्या है, हर बीमारी का डर आप लोगों में बिठा दिया जाता है और हर बीमारी का डर के लिए उसको एक ट्रीटमेंट रहता है, एक medicine सारा ज़िंदगी लेते रहो, ऑपरेशन कर लो। और प्रोस्टेट का ऑपरेशन करने के बाद पेशेंट का जो हालत होता है, जो उनका आ, सारा ज़िंदगी जो कष्ट होता है वो एकदम अकल्पनीय होता है, अविश्वसनीय होता है, बहुत ही प्रॉब्लमेटिक होता है। तो इससे क्या होता है, हम लोगों का जो एक natural जो यूरिन का जो पावर होता है, प्रोस्टेट का एक पार्ट को उसको प्रोस्टेट के एक पार्ट को काट के ऑपरेशन करने के लिए उसका जो इफेक्ट होता है, जो यूरिन का natural पावर होता है वो डिस्ट्रक्टेड हो जाता है। बहुत सारे पेशेंट्स में तो हम लोग देखते हैं कि प्रोस्टेट ऑपरेशन के बाद जो यूरिन कलेक्शन बैग कैथीटर लगाया दिया जाता है वो सारा ज़िंदगी उतरता ही नहीं, और सारा ज़िंदगी वो इंसान 10 साल 15 साल 20 साल कुछ भी बचे तो वो बैग कैरी करके उसको लेके चलना पड़ता है। ये एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक पेनफुल लाइफ होता है आफ्टर प्रोस्टेट ऑपरेशन। तो प्रोस्टेट ऑपरेशन या सर्जरी मैंडेटरी नहीं है हर bph पेशेंट को। लगभग मैंने बोला था कि 200 या 300 प्रोस्टेटिक Enlargement में एक ऐसा पेशेंट होता है जिसका प्रोस्टेट सर्जरी ज़रूरत होता है। तो इतना जो प्रोस्टेट सर्जरी हो रहा है उसका ज़रूरत है ही नहीं, डरने का बात है ही नहीं, क्योंकि homeopathy में प्रोस्टेट का हर स्टेज का, इवन प्रोस्टेट कैंसर तक का इलाज बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा हम लोग ट्रीटमेंट दे सकते हैं और Symotoms जो आप लोगों का कष्ट जो हो रहा है उसको हम लोग रिड्यूस करते हैं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कौन कौन से homeopathy medicine इंपॉर्टेंट है और कैसे दिया जाता है और कैसे हम लोग इसको यूज करते हैं। सबसे ग्रेड वन homeopathy medicine है Sabal Serrulata मादर, जिसको आप सब कोई जानते हैं। तो Prostate Enlargement पता चलते ही अगर आपका कुछ Symotoms है कि यूरिन बार बार हो रहा है, यूरिन में प्रॉब्लम हो रहा है, यूरिन ठीक से सेटिस्फैक्ट्री नहीं हो रहा है, यूरिन अनफिनिश्ड सेंसेशन हो रहा है, यूरिन करने के वक्त बहुत स्ट्रेस देना पड़ता है, बहुत प्रेशर देना पड़ता है, तो आप Sabal Serrulata मादर टिंचर किसी भी अच्छे कंपनी का, हम इंडियन हो या जर्मन हो, दस बूंद करके दिन में तीन बार दो चम्मच गर्म गुनगुने पानी में खाने के बाद आप स्टार्ट कर दीजिए और इसको लेते रहिए, इसको बंद मत कर कीजिए। इसके बाद हम लोगों का जो सेकेंड इंपॉर्टेंट medicine आता है, जिसका प्रेजेंटेशन सबसे ज़्यादा हम लोगों के पास आता है कि doctor साहब इनको पेशाब हो नहीं रहा था, यूरिन हो नहीं रहा था, 10 घंटा 15 घंटा हम लोगों ने वेट किया। उसके बाद इनको कैथीटर हॉस्पिटल में लेके जाके या कहीं पे लेके जाके क्लिनिक पे कैथीटर देके यूरिन कराया गया और ट्रीट अल्ट्रासोनोग्राफी करने के बाद पता चला प्रोस्टेट एनलार्ज है। तो prostate enlargement with retention of urine history first time, ये बहुत सारे पेशेंट ऐसे प्रेजेंटेशन लेके आते हैं, खास करके एजेड पेशेंट, उनके लिए और एक स्पेसिफिक medicine है Stigmata maydis. Stigmata maydis मैं अक्सर 6 या 30 पोटेंसी में यूज़ करता हूँ, मादर टिंचर कब कम यूज़ करता हूँ। तो जो भी पेशेंट है प्रोस्टेट का, मैंने पहले ही बोल दिया, Sabal Serrulata मादर कंटिन्यू उन लोगों को लेना है महीनों तक, सालों तक, जब तक जरूरत पड़े, सिम्टम एकदम लेस ना हो जाए, साइज घट ना जाए। उसके साथ अगर आपका फर्स्ट स्टार्टिंग में ही retention of urine, history of retention of urine, मतलब यूरिन 8-10 घंटा ना होना या कैथीटर देके कराना का हिस्ट्री है, तो आप स्टार्ट कीजिए Stigmata maydis. Stigmata maydis आप 6 पोटेंसी में या 30 पोटेंसी में लीजिए, बेटर है 6 पहले लीजिए, दिन में 4 बार एक चम्मच पानी में 2 बूंद करके। इसके बाद और एक इंपॉर्टेंट हम लोगों का medicine आता है Chimaphila Umbellata. चिमाफिला बोल के जो है, इसका मादर टिंचर भी यूज होता है, 630 भी यूज होता है, मैं अक्सर 630 यूज करता हूं। इसमें क्या होता है, प्रोस्टेट का आपका जो जब पता चला आपको, जब आपने अल्ट्रासोनोग्राफी करके प्रोस्टेट एनलार्जमेंट आपको doctor ने बोला, उससे पहले आपको बार बार यूरिन हो रहा था, यूरिन ऑब्स्ट्रक्टेड फीलिंग होता, रुक रुक के हो रहा था, फ्लो कम था और आपका यूरिनेशन में दर्द था, इन्फेक्शन था, तो जलन था, अगर ऐसा आपका प्रेजेंटेशन है या यूरिन में खून भी आ गया आया था, यूरिन कम भी हो गया था लेकिन पूरा बंद नहीं हुआ था, पूरा बंद होने पर Stigmata maydis with Sabal serrulata, और जो मैंने अभी बताया पेन, दर्द, कम यूरिन, स्कैंटी यूरिन, उसके साथ आपका प्रोस्टेट एनलार्जमेंट स्टार्ट हुआ, तो आपका medicine है चिमाफिला। चिमाफिला आप 6 पोटेंसी में लीजिए, एक चम्मच पानी में दिन में 4 बार लीजिए, 2 बूंद करके, 1-2 महीना कंटिन्यू करने के बाद 30 पोटेंसी कर दीजिए, उसको 15 दिन कंटिन्यू कीजिए, उसके साथ Sabal Serrulata मादर लीजिए, तो आपका बहुत ही बेटर आपका रिजल्ट मिलेगा। तो एक हो गया प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के साथ अगर रिटेंशन ऑफ यूरिन, मतलब 8-10 घंटा यूरिन ना होना, कैथीटर करना, उसमें आपको है Sabal Serrulata and Stigmata maydis, और एक है आपका Sabal Serrulata विथ चिमाफिला, अगर आपका infection painful burning urination with prostatic enlargement का स्टार्टिंग में है, तो आपका ये कॉम्बिनेशन और ये कॉम्बिनेशन अलग अलग दो medicine, Sabal Serrulata दोनों में कॉमन है और medicine सिम्टम हिसाब से अलग है। इसके बाद आपका थोड़ा सा डेप्थ में हम लोग जाएंगे, थोड़ा सा डेप्थ में अगर आपका लोअर एब्डोमेन में, निचले पेट के निचले हिस्से में कोई इंजुरी का हिस्ट्री है, या आप बैचलर है, मतलब आपका शादी नहीं हुआ है, सेक्सुअल कोई आपका एक्सपीरियंस नहीं है, उसके साथ आपका प्रोस्टेटिक एनलार्जमेंट हुआ है, तो Sabal Serrulata मादर के साथ आपको लेना है Conium Maculatum. सिक्स पोटेंसी से स्टार्ट करना है। सिक्स पोटेंसी एक चम्मच पानी में दिन में चार बार दो बूंद करके लेते लेते आपको तीन महीना कंटिन्यू करना है। आपका प्रॉब्लम लगभग कम हो जाएगा, साइज भी कम हो जाएगा। अगर नहीं होता है, थोड़ा सा रह जाता है, तो आप थर्टी टू हंड्रेड पोटेंसी भी ले सकते हैं। खास करके जो ओल्ड एजेस पेशेंट है, जो अबव सेवेंटी है, एकदम थोड़ा सा उनका बुद्धि कम हो गया है, थोड़ा सा डिमेंशिया उनका हो चुका है, उसके साथ prostatic enlargement recent after seventy या आफ्टर एट्टी पता चला है, तब जाके हम लोगों का स्पेसिफिक medicine है Baryta Carb. इसका पोटेंसी 200 होना चाहिए। एक चम्मच पानी में दो बूंद Baryta Carb आप ले लीजिए 200 पोटेंसी का, और इसको आप सुबह खाली पेट में पाँच या छः दिन तक लीजिए। पंद्रह दिन गैप देके फिर पाँच या छः दिन लीजिए, तब आपका इसमें प्रॉब्लम एकदम ही कम हो जाएगा, Symotoms भी कम हो जाएगा। हाँ, लेकिन Sabal Serrulata मादर यहाँ पे भी आपको कंटिन्यू करना है हर केसेस में। और एक हम लोगों का इंपॉर्टेंट medicine है <coughs> सॉरी, फेरम पिक्रिक। फेरम पिक्रिक भी है, अगर आपका एजेड पेशेंट है लगभग 65 या 70 से ज़्यादा, उनको प्रोस्टेटिक Enlargement हाल में ही पता चला है, उसके साथ उनका जैसे चिमाफिला में हो रहा था पेनफुल यूरिनेशन है, डाइसूरिया जिसको बोलता है, बोलते हैं हम लोग, ब्लडी यूरिनेशन है, हिमाचूरिया हो रहा है और आपका यूरिन भी बंद हो रहा है, कॉम्प्लेक्स केसेस है, हर medicine का Symotoms इसमें है, तो उसमें Sabal Serrulata के साथ हम लोग देते हैं फेरम पिक्रिक। थर्टी पोटेंसी में लीजिए, एक चम्मच पानी में दो बूंद करके दिन में चार बार लगातार पंद्रह दिन लेने के बाद पंद्रह दिन गैप दीजिए, फिर पंद्रह दिन लीजिए, बहुत ही अच्छा आपको आराम मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा medicine है। इसके साथ हम लोगों का और भी बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल medicine चलते हैं प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट के केसेस में, जैसे pulsatilla, thuja, medorrhinum, carcinosin, sulphur, ऐसे बहुत सारे medicine है जो हम लोग यूज़ करते हैं प्रोस्टेट के Enlargement में, Enlargement में। लेकिन उसके लिए आपको अच्छा कोई इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड, दोस्तों ये टर्म याद में रखिएगा, इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड एक्सपीरियंस्ड अच्छा homeopathy doctor आपको दिखाना है। मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है कि homeopathy doctor what you should know. Homeopathy doctor दिखाने से पहले आपको क्या जानना चाहिए, कैसे क्या क्या पॉइंट के ऊपर, अलग अलग सब पॉइंट के ऊपर वीडियोस मेरे हैं। मेरे चैनल पे जाइएगा, प्लेलिस्ट में जाइएगा, homeopathy doctor what you should know playlist का वीडियोस देखिएगा। How to find homeopathy good doctor near me, ये कैसे आप सर्च करके मोबाइल से निकले, इसके ऊपर भी मेरे वीडियो है, वो भी देख लीजिएगा। अच्छा कोई homeopathy doctor को आप थोड़ा सा होम रिसर्च करके दिखाइएगा, होमवर्क करके खुद से भी हेल्प मेरे वीडियो कर देगा। लेकिन कोई अनएक्सपीरियंस्ड लोगों के पास जाके homeopathy काम नहीं करता ये मत बोलिएगा, homeopathy श्योर काम करता है ये सब केसेस में। और सबसे है जो इम्पोर्टेंट बात, ये डर जो लगा रहता है प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के साथ साथ कि मेरा बहुत ज़्यादा कुछ हो गया, मेरा एनलार्जमेंट हो जाएगा, यूरिन बंद हो जाएगा, मेरा कैंसर हो जाएगा, मुझको सर्जरी कराना ही पड़ेगा, ये डरने का बात नहीं है। इसका आश्वासन हम लोग दे रहे हैं। तो अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसे नए वीडियोस मैं अक्सर आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। अगर कुछ होम, होम, homeopathy एंड उसका क्यूरेबिलिटी एंड उसके न्यूट्रिशन रिलेटेड कुछ भी आपका क्वेरीज है, इस वीडियो के जो टॉपिक है प्रोस्टेट के ऊपर कुछ क्वेरीज है, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अपने फ्रेंड्स सर्कल में, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में इसको शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।